नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है vivo v20। आपके पास vivo v20 है या वी, या फिर vivo v20 pro है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपको मोबाइल हैंगिंग की प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आप अपने मोबाइल हैंगिंग की प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले दो तीन टिप्स आप याद रखेंगे। तो टिप्स ये है कि यहाँ पे जो फालतू के ब्लोटवेयर हैं, यानी कि एप्लीकेशन है जिसको आप डेली में नहीं चलाते हैं, बहुत रेयर यूज़ करते हैं, तो आप उसको अनइंस्टॉल कर देंगे इस टाइप से यहाँ पे क्लिक करके, और यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करेंगे और इसको अनइंस्टॉल कर देंगे ऐसे करके। दूसरी सेटिंग ये है कि आपको आई मैनेजर पे क्लिक करना है और टाइम टू टाइम अपने फ़ोन को क्लीन करते रहना है। तीसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपको अपने फ़ोन में मेमोरी कार्ड का यूज़ नहीं करना है। अगर आप करते भी हैं तो अच्छी मेमोरी कार्ड का यूज़ कीजिएगा, और बहुत ही अगर मजबूरी है तो आप अपना फो-, फाइल वगैरह उसमें से, सेव कर सकते हैं। अपने फ़ोन को रन नहीं करना है, यानी कि एप्लीकेशन रन नहीं करनी है मेमोरी कार्ड पे। सेटिंग पे चले जाएंगे और यहाँ पे मैं आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन कराऊंगी पहले। तो डेवलपर ऑप्शन ऑन करने के लिए आपको अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना है। अबाउट फ़ोन पे क्लिक करने के बाद सबसे नीचे बिल्ड नंबर आ जाएगा, तो बिल्ड नंबर पे आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। अब डेवलपर ऑप्शन आपका मिलेगा, यहाँ पे सर्च बॉक्स में जाएंगे और डेवलपर लिखेंगे। जैसे ये लिखेंगे तो डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दो तीन सेटिंग कर लेनी है। यहाँ पे आपको थ्रॉटलिंग हार्डवेयर एक्सेलरेशन पे क्लिक रहने देना है, इसे आप ऑन कर लेंगे और इसके बाद ऐसे स्क्रॉल करके यहाँ पे नीचे चले जाएंगे। डोंट कीप एक्टिविटीज़ पे आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि बेफालतू में जब आपका फ़ोन ऐसे पड़ा रहता है तो बेफालतू में जो आपके इस, अ, बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन कर रही होती है वो नहीं होगी, जिससे आपका फ़ोन हैंग नहीं होगा। और बैकग्राउंड प्रोसेस पे आप लिमिट लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी लिमिट लगा रखी है दो बैकग्राउंड प्रोसेस, एटलीस्ट आपको दो बैकग्राउंड प्रोसेस लगा देना है। इससे क्या होगा कि जब भी आप अपना स्क्रीन पे मिनिमाइज करके दूसरा एप्लीकेशन रन करेंगे तो वो आपका डाउनलोडिंग वगैरह अगर हो रहा होगा तो वो रुकेगा नहीं। तो एटलीस्ट आपको दो लगा के इसके बाद कैंसिल कर देना है। इतनी सेटिंग आपको कर लेनी है। तो यहाँ पे आपका जो मोबाइल है वो हैंग नहीं होगा।